दोस्तों नमस्कार, IAS PCS exams YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम इन्वायरमेंट से रिलेटेड current affairs का डिस्कशन करेंगे और ये फुल टेस्ट है और इसकी पीडीएफ आपको IAS PCS exams या learning by apsir Telegram channel पे मिलेगी। तो आइए पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल आईपीसीसी, जिसे कहा जाता है intergovernmental panel on climate change, इसके संदर्भ में बताना क्या सही है, क्या इसका गठन आ, किसके द्वारा किया गया। तो पहला स्टेटमेंट दिया गया, इसका गठन डब्ल्यूएमओ और यूनेप ने मिलकर एक अंतर सरकारी संगठन के रूप में 1988 में किया गया। इसे 2007 का नोबेल पुरस्कार मिल चुका है क्या? ये स्वयं का वैज्ञानिक अनुसंधान करता है क्या? आईपीसीसीएआर छठी रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक तापमान को 2 सेंटीग्रेड सीमित रखने के लिए जो वैश्विक ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन होता है उसके चरम को 2025 तक सीमित करना होगा और तथा 2030 तक इसके उत्सर्जन में 27% की कमी लानी होगी। इस डेटा को आप मेंस में भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पर सही कथन बताना है। तो इसके द्वारा स्वयं का कोई रिसर्च नहीं किया जाता, वैज्ञानिक अनुसंधान साइंटिफिक एनालिसिस इसके द्वारा नहीं की जाती, बल्कि जो भी आ, पहले से डेटा फैक्ट फिगर होता उसी को आधार बना के इसके द्वारा एनालिसिस की जाती है। तो तीन स्टेटमेंट, तीसरा वाला गलत है, बाकी 1988 में विश्व मौसम संगठन और यूनेप दोनों ने मिलकर किया है। 2007 में इसे नोबेल पुरस्कार दिया गया, ये भी सही है और लास्ट वाला भी सही। तो एपी सी सी ए आर छठी रिपोर्ट में बताया गया कि अगर 2 सेंटीग्रेड टेम्परेचर को मेंटेन करना तो 2027 तक जितना ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन करते हो चरम स्थिति आप कर लीजिए, लेकिन उसके बाद दो हज़ार, आ, 2025 तक और 5 साल बाद 2030 तक आपको हर हालत में 27% की ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन में कटौती करनी होगी। तो इस डेटा का आप मेंस में जलवायु परिवर्तन से अगर लिख रहे हैं तो वहाँ पर इस डेटा का अगर प्रयोग करते हैं तो आंसर आपका बहुत ज़्यादा ऑथेंटिक माना जाता है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा, 1 2 4। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये भी अगला फिर इंपॉर्टेंट, भारतीय आर्कटिक स्टेशन जिसे हिमाद्री कहा जाता है, तो पहला यही होगा, हिमाद्री है क्या? तो ये भारतीय आर्कटिक क्षेत्र में स्थापित किया गया भारत के द्वारा स्टेशन है। कहाँ स्थित है? तो ये नॉर्वे में स्थित है। ये कब से काम कर रहा, ऑपरेशनलाइज्ड का मतलब हुआ ये कब से काम कर रहा, ये आपसे पूछा जा रहा। तो ये 2008, 2008 की जो मंदी आई थी जिसमें भारत भी चपेट में आया, तो उसी मंदी के समय से ये काम कर रहा है। तो ऐसे आपको रिलेट कर सकते हो। भारतीय आर्कटिक स्टेशन हिमाद्री नॉर्वे में स्थित है और यह कब से काम कर रहा, 2008 से। अगला बताना है कि निम्नलिखित का काल क्रमानुसार सही क्रम क्या है, ये आपको बताना है। तो आइए देखते हैं कि इनका का, काल क्रमानुसार क्या है। तो सबसे पहले साइट्स, फिर बेसल कन्वेंशन, फिर कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल उसके बाद फिर U N F triple C, तो इनका ऑलरेडी क्या है, सही क्रम लगा हुआ है, सही ऑलरेडी क्रम लगा हुआ, क्योंकि सबसे पहले साइट्स को स्थापित किया गया था, फिर बेसल कन्वेंशन, कन्वेंशन फ्लोरा और एंड फाना के लिए आपको बताना है कि साइट्स की स्थापना कब हुई थी। बेसल कन्वेंशन जो हजार्डस अपशिष्ट, खतरनाक अपशिष्ट होते हैं उन पर नियंत्रण रखने के लिए, और सीबीडी कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल जो बायोलॉजिकल <coughs> डाइवर्सिटी होती है, जैव विविधता होती है, इसी को संरक्षित करने के लिए उन्नीस सौ बानबे में लाया गया। और U N F triple C उन्नीस सौ चौरानबे से यानी स्थापित की गई है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, एक दो तीन चार, ये पहले से क्रोनोलॉजी लगी है। 2001 में अपनाए गए स्टॉकहोम कन्वेंशन का संबंध किससे है? तो जो स्टॉकहोम कन्वेंशन है, ध्यान रखिएगा, ये कब अपनाया गया, 2001 में। तो इनकी भी क्रोनोलॉजी आपके आगे पूछी जा सकती है। तो स्टॉकहोम कन्वेंशन का संबंध क्या है? परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स, ऐसे ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट होते जो निरंतर इन्वायरमेंट में बने रहते, उनको विघटित वियोजित होने में काफ़ी समय लगता है। तो उसी संबंधित कौन है, स्टॉकहोम कन्वेंशन। तो इसका ये 2001 है और इसका सी आंसर सही हो जाएगा। अगला स्टेट ऑफ द ओशियन नामक शीर्षक रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई, ये आपको बताना है। State of the ocean report ये किसके द्वारा, ऐसी रिपोर्ट आपके एग्जाम में अक्सर पूछ ली जाती है। तो ये आपको लगेगा यूनेप होगा या विश्व महासागर आयोग होगा या इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी होगी, तो गलत कर देंगे। State of the ocean report जो किसके द्वारा जारी की गई, तो ये यूनेस्को के द्वारा जारी की गई है। अगला चर्चा में रहना रहने वाला carbon border adjustment mechanism, carbon border adjustment mechanism काफ़ी ये चर्चा पर चर्चा में बना रहा है और पूछ रहा है कि ये किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था, यूरोपियन यूनियन। यूरोपियन यूनियन के द्वारा कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म को प्रस्तुत किया गया था। अगला 2022 में वर्ल्ड ग्रीन इकोनॉमिक समिट का आयोजन कहाँ हुआ, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, मोस्ट इंपॉर्टेंट 2022 का है। कौन सा है, हरित अर्थव्यवस्था समिट, जिसे वर्ल्ड ग्रीन, जिसे क्या कहा जाता है, वर्ल्ड ग्रीन इकोनॉमिक समिट कहा जाता है। तो इसका आयोजन कहाँ किया गया, तो ये दुबई में इसका आयोजन किया गया है। अगला निम्न कथनों पर विचार करना है। अगला पूछ रहा है UN water summit on ground water. देखो एक तो यूएन वाटर समिट है, कन्वेंशन है, वो न्यूयॉर्क में हुआ, जिसकी अध्यक्षता नीदरलैंड व कजाकिस्तान के द्वारा संयुक्त रूप से की गई, लेकिन ये UN water summit on ground water, जो ग्राउंड वाटर होता है उससे संबंधित इस है, इसका आयोजन 2022 में कहाँ, पेरिस में किया गया। अगला तो ये आपको बताना है कि सही है क्या। अगला नाइन्थ नंबर का वर्ल्ड वाटर फोरम, तो एक तो हो गया world water summit on ground water, दूसरा हो गया वर्ल्ड वाटर फोरम कि इसका 2022 का आयोजन सेनेगल के डकार शहर में किया गया क्या। अगला है वर्ल्ड वाटर फोरम का आयोजन प्रत्येक दो वर्ष के अंतराल पर उन्नीस सौ सत्तानवे से किया जा रहा क्या। अब बताना है कि इसमें कौन से स्टेटमेंट क्या है, सही है। तो इसमें कौन से स्टेटमेंट सही है ये आपको बताना है। तो इसमें कौन सी स्टेटमेंट सही है? तो ये वर्ल्ड वाटर फोरम, ये तीसरा वाला स्टेटमेंट क्या है, ये गलत है, और बल्कि बाकी एक और दो स्टेटमेंट क्या है, सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, यानी बी वाला हो जाएगा। तो ये बिल्कुल याद कर लीजिए, यानी तीन प्रकार का हो गया, एक यूएन वर्ल्ड वाटर कन्वेंशन हो गया, कॉन्फ्रेंस हो गया, वो न्यूयॉर्क में हुआ है। दूसरा यूएन वाटर समिट हो गई, UN water summit on ground water, ground water से संबंधित समिट हो गई, ये पेरिस फ्रांस में इसका हुआ। और नाइन्थ नंबर की एक वर्ल्ड वाटर फोरम हुआ जो सेनेगल डकार में हुआ। बाकी तीसरा स्टेटमेंट गलत है क्योंकि इसका आयोजन कब से किया जा रहा, प्रत्येक दो वर्ष पे नहीं होता है, ये गलत है। अगला, निम्नलिखित में से कहाँ पर ग्रे वाटर प्रबंधन प्रणाली को 100% स्तर पर लागू किया गया? ग्रे वाटर का मतलब हुआ जो गंदला पानी होता उसी को ग्रे वाटर कहा जाता, जैसे गंदी नालियों का, सेप्टिक का, सेप्टिक टैंक का, सीवरेज का, सीवेज का, ये सब निकला पानी तो उसी को ग्रे वाटर कहा जाता है। और इसको 100% तक यानी स्वच्छ कर लिया जाए, ये प्रणाली किसके द्वारा लागू की गई है? तो ये तमिलनाडु। किसके द्वारा लागू की गई? याद रखिएगा, तमिलनाडु के द्वारा लागू की गई है। निम्नलिखित में से किसके द्वारा बायोपॉलीमर आधारित सामग्री का उपयोग करके रेशेदार झिल्ली फिल्टर विकसित किया गया? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अगले आंसर क्या? आईआईटी मंडी। आईआईटी मंडी कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश की आईआईटी मंडी के द्वारा जो बायोपॉलीमर होते हैं उसी पर आधारित एक सामग्री का उपयोग करके फाइबर यानी हाँ रेशेदार झिल्ली फिल्टर का विकास किया गया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी। जलदूत ऐप को किसके द्वारा विकसित किया गया? तो जलदूत जो ऐप है आ, इसमें मानसून के पूर्व और मानसून के पश्चात जो कुओं का जल स्तर होता है इसी को मापने के लिए जलदूत ऐप का विकास किया गया। इसमें जलदूत आ, सेवक जो होते हैं उनको नियुक्ति की जाएगी। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट किसके द्वारा? जल शक्ति आप सोच के लगाएंगे जल से तो गलत हो जाएगा। ये मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बनने के चांसेज हैं। अगला यूनाइटेड नेशंस और combat to combat to conservation of desert यानी जो डेजर्ट से संबंधित है उस पर आपका यहाँ क्वेश्चन पूछ रहा है। तो ये जो डेजर्ट से संबंधित सम्मेलन है ये कॉप पंद्रह का आयोजन कोटे डी आइवरी के आबिदजान में हुआ क्या? और उसके बाद उन्नीस सौ चौरानबे में संपन्न एकमात्र ऐसा कानूनी ये लीगली रूप से बाइंडिंग अंतर्राष्ट्रीय समझौता है क्या, ये बताना। तो यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। तो बारह का आंसर क्या हो जाएगा, यानी जो पक्षकार हैं, स्टेक होल्डर्स हैं, उस पर ये कंपलसरी रूप से लागू होता है।
अगला सीबीडी से संबंधित कॉप पंद्रह, तो एक तो ये हो गया UN, UN, triple, UN double C और डी वाला हो गया। कॉप ये भी पंद्रह नंबर का था, कोटे डी आइवरी के अबिजान में हुआ। उन्नीस सौ चौरानबे में अंतर्राष्ट्रीय समझौता अपनाया गया जो कानूनी रूप से सभी पक्षकारों पर बाध्यकारी है। दूसरा कन्वेंशन ऑफ बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी हो गया, यानी बायोडाइवर्सिटी जैव विविधता से संबंधित कॉप पंद्रह बताना है कि इसका आयोजन कहाँ हुआ, ये आपको बताना। तो ये इसका आयोजन कनाडा के मॉन्ट्रियल नामक शहर में हुआ। तो इसका आयोजन कहाँ हुआ? कनाडा के नहीं, ये इसका आयोजन कहाँ किया गया? कॉप पंद्रह, ये कॉप पंद्रह है तो इसका कहाँ आयोजन हुआ? तो इसका आयोजन कहाँ किया गया? मेक्सिको में किया गया। पनामा, इसका आयोजन कहाँ हुआ है? पनामा मेक्सिको में हुआ है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी वाला हो जाएगा। अगला, अगला है tri national Atlantic forest pact में कौन सा देश शामिल नहीं है? नाम से पता चल रहा, तीन देश इसमें शामिल है, एक देश इसमें शामिल नहीं है। तो tri national Atlantic forest pact ये किया गया, इनमें तीन देश शामिल हैं, एक देश निम्नलिखित में से कौन सा शामिल नहीं है? तो इसमें चिली नहीं शामिल है, बाकी ब्राज़ील है, पराग्वे है, अर्जेंटीना है। इसमें कौन नहीं शामिल है? तो कौन नहीं शामिल है तो ध्यान दीजिएगा, तो इसमें कौन है? हाँ, चिली आपको काट देना, चिली नहीं है, बाकी ब्राज़ील है, पराग्वे है, अर्जेंटीना, इन तीन देश को शामिल किया गया। उन्नीस सौ छिहत्तर में स्थापित national bureau of plant genetic resources का मुख्यालय कहाँ है? तो पहला क्वेश्चन यही इंपॉर्टेंट है कि national bureau of plant genetic resources ये स्थापित कब हुआ? उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ। अगला पूछ रहा है कि इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, ये आपको बताना है। तो इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली। तो ये national bureau of plant genetic resources पूछे तो इसका मुख्यालय कहाँ? नई दिल्ली स्थित है। अगला बताना कौन सा युग्म सही सुमेलित है? भारतीय वन्य जीव संस्थान देहरादून में है क्या? Zoological survey of India Kolkata, botanical survey of India Lucknow, केंद्रीय समुद्री मत्स्यिकी अनुसंधान संस्थान कोचीन में है क्या? तो ये वाला गलत है क्योंकि बोटानिकल सर्वे ऑफ इंडिया भी कहाँ है? बोटेनिकल गार्डन ये लखनऊ में, लेकिन botanical survey of India BSI जिसे कहा जाता है, ये भी कोलकाता में स्थित है। तो तीन वाला गलत हो गया, पहला सही है, दूसरा भी सही है और अगला वाला चौथा भी क्या है? सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? यानी इसका आंसर हो जाएगा सी, एक दो चार। तो ये केंद्रीय समुद्री जो मछली वाला अनुसंधान संस्थान है कोच्चि केरल में है, तो एक दो चार इसका सही होगा। निम्नलिखित में से किसका गठन वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अंतर्गत किया जाता है? तो ये central zoo authority, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, फिर राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड। अब इसमें बताना है कि किनका किनका वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर और डब्ल्यू पी I act उन्नीस सौ बहत्तर के अंतर्गत स्थापित किया जाता है। तो सेंट्रल जू अथॉरिटी भी इसी के अंतर्गत, और उसके बाद राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण, राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड, तीनों इसी के अंतर्गत स्थापित किए गए हैं। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 2022 के संदर्भ में विचार करना है कि इसमें अनुसूचियों की संख्या पहले छः हुआ करती थी, छः से घटा के अब चार कर दिया गया, बिल्कुल बात सही है। अनुसूची चार का संबंध साइट्स के परिशिष्टों में सूचीबद्ध नमूनों से है, तो ये दोनों स्टेटमेंट सही है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। तो अट्ठारह का आंसर क्या होगा, सी। भारत के तैंतीस नंबर के तराई हाथी रिजर्व में कौन शामिल है, तो दुधवा शामिल है, पीलीभीत शामिल है, किशनपुर वन्यजीव। तो दो तो टाइगर रिजर्व हैं, कौन, दुधवा, पीलीभीत। तो ये जो तैंतीस नंबर का तराई हाथी रिजर्व घोषित किया गया, इसमें दुधवा और पीलीभीत दो टाइगर रिजर्व हैं, दो वन्य जीव अभ्यारण्य हैं। कौन कौन है, तो ये किशनपुर है, कतर्निया घाट, किशनपुर कतर्निया घाट, किशनपुर कतर्निया घाट। ये किशनपुर वही है जिसकी स्थापना पीछे हमने कहा था उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। और पीलीभीत का तो जानते हो 2014 में, दुधवा वाला 2010 में हुआ। कतर्निया घाट आपको बताना है, तो हमने कहा था इन दोनों में चार का गैप है, तो उन्नीस सौ छिहत्तर में कतर्निया घाट की स्थापना हुई थी। तो ये वही वही है, ये यूपी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पोर्टेंट है। तो तैंतीस नंबर के तराई हाथी रिजर्व का विस्तार पूछे कहाँ कहाँ है, तो दुधवा है, पीलीभीत है, दुधवा है, पीलीभीत है, उसके बाद फिर कौन, किशनपुर वन्यजीव अभ्यारण्य, और उसके बाद कतर्निया घाट, ये चारों शामिल होते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी। इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस। सतत विकास समाधान नेटवर्क द्वारा जारी सतत विकास सूचकांक 2022 में भारत की रैंक क्या है, तो भारत की आ, रैंक पूछ रहा है क्या है, तो इसका आंसर 121 हो जाएगा। 22 में एक कम है, लास्ट में 22 आ रहा है, एक कम करके दो सौ एक सौ इक्कीस है। अगला S C I A P project को भारत के किन शहरों में लागू किया गया, तो ये आपको बताना है कि भारत के कौन से ऐसे शहर हैं जहाँ पर एस सी, जहाँ पर क्या लागू किया गया, S C I A P project को लागू किया गया। जयपुर, भोपाल, विजयवाड़ा, गुंटूर, मैसूर, कहाँ कहाँ इसको लागू किया गया ये आपको बताना है। तो इक्कीस का आंसर क्या हो जाएगा, डी, सभी जगह। याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो राजस्थान से शुरू करिए, राजस्थान का जयपुर इसमें शामिल है, मध्य प्रदेश का भोपाल शामिल है, मध्य प्रदेश के और नीचे उतर के आइए तो मैसूर मिलेगा, मैसूर का कर्नाटक शामिल है, और आंध्र प्रदेश के दो हैं, गुंटूर, विजयवाड़ा। तो कहाँ कहाँ, मध्य राजस्थान का जयपुर, मध्य प्रदेश का भोपाल, कर्नाटक का मैसूर और आंध्र प्रदेश के दो गुंटूर और विजयवाड़ा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी।
आगे आइए, ये तो आसान क्वेश्चन है। आप ग्यारहवां नंबर का वर्ल्ड अर्बन फोरम 2022, तो 11 नंबर का जो वर्ल्ड अर्बन फोरम 2022 है इसका आयोजन कहाँ किया गया ये आपको बताना है। तो ये पोलैंड में हुआ। कहाँ हुआ? 11 नंबर का वर्ल्ड अर्बन फोरम पूछा जाए इसका आयोजन कहाँ किया गया, तो ये कहाँ किया गया? पोलैंड में इसका आयोजन किया गया है। ध्यान रखिएगा, गलत मत करिएगा। भारत का पहला ग्रीन बांड जारी किसके द्वारा किया गया ये आपको बताना है। तो भारत का पहला ग्रीन बांड कौन जारी किया है? बैंक के संदर्भ में बात किया जाए तो अपना यस बैंक, यस बैंक के द्वारा जारी किया गया। राष्ट्रीय जैव ईंधन नीति 2018 में किए गए संशोधन के अनुसार पेट्रोल में जो 20% ब्लेंडेड एथेनॉल मिलाया जाएगा वो 2030 पहले टारगेट रखा गया था, लेकिन अब क्या कर दिया गया, 2025 कर दिया गया है। अब टारगेट क्या कर दिया गया है, तो ये 2025-26 कर दिया गया, तो 25-26 याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किसके द्वारा भारत की सबसे बड़ी floating solar power project Telangana के रामागुंडम में स्थापित किया जा रहा? तो भारत की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट पूछे तो कहाँ है? रामागुंडम तेलंगाना में है, तो ये याद रखिएगा। और इसका विकास किसके द्वारा किया जा रहा ये आपके लिए भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो ये national thermal power corporation NTPC के द्वारा इसका विकास किया जा रहा। अगला, सीबीजी उत्पादन इकोसिस्टम स्थापित करने के लिए सतत, कौन सी सतत स्कीम है? सतत की फुल फॉर्म क्या? तो यहाँ से एक और स्कीम आपको पता चला, कौन? सतत। सतत की फुल फॉर्म है, एस से हो गया सस्टेनेबल, ए से हो गया अल्टरनेटिव्स, और टी से हो गया टुवार्ड्स, ए से हो गया अफोर्डेबल, और टी का अगला ट्रांसपोर्टेशन। इसको कब लॉन्च किया गया? सतत को कब? सा से सतत, सा से सत्रह, सा से सतत और सा से सत्रह। अगर आप ऐसे सोचते हैं तो मामला क्या हो जाएगा, सही होगा कि गलत होगा? गलत हो जाएगा। सत्रह में नहीं है, इस बात का ध्यान रखिए। तो सतत वाला कौन है? सस्टेनेबल, एस से हो गया सस्टेनेबल, ए से हो गया अल्टरनेटिव यानी जो समावेशी, अल्टरनेटिव वैकल्पिक, अफोर्डेबल वहनी, ट्रांसपोर्टेशन यानी परिवहन को प्रमोट करने के लिए इसे लाया गया। तो इस सतत योजना कब आई है? ये 2018 में आई है। कब आई? 2018, यानी मोदी जी जब सेकंड फेज में आते हैं, चौदह से हाँ, चौदह से अट्ठारह वाला ये लास्ट फेज ये अट्ठारह वाला चल रहा होता है लास्ट ईयर, उसी साल मोदी जी इसको लेके आते हैं, क्योंकि उन्नीस में फिर से चुनाव हो जाते हैं। आप इससे कोरिलेट मत करिए, कोई दूसरा आप लॉजिक बना लीजिए। तो सस्टेनेबल अल्टरनेटिव टुवर्ड्स और ये से अफोर्डेबल ट्रांसपोर्टेशन इसकी फुल फॉर्म है। इसे कब लाया गया? तो इसे लाया गया है 2018 में। आगे आइए, अगला क्वेश्चन आपके सामने फिर है, क्या है? State energy and climate index 2022 में बड़े राज्यों में इसी को सेकी कहा जाता है। सेकी सेकी। सेकी में जो शीर्ष बिग मेजर स्टेट है उसमें टॉप फाइव में कौन राज्य शामिल नहीं है? तो गुजरात शामिल है, केरल शामिल है, पंजाब शामिल है, लेकिन <coughs> इसमें कौन राज्य नहीं शामिल है? तो ये कर्नाटक नहीं शामिल है। तो ये टॉप थ्री वाले याद कर लीजिए, गुजरात, केरल, पंजाब। गुजरात, केरल, पंजाब, ये पिछली बार क्वेश्चन भी आया था पीसीएस में। तो कौन शामिल है? गुजरात, केरल, पंजाब शामिल है, कर्नाटक शामिल नहीं। कौन शामिल है? तो गुजरात शामिल है। तो सेकी यानी सेकी में याद रखिएगा, और सेकी का मतलब हुआ ये state energy and climate index वाला। तो सेकी में कौन कौन शामिल है? तो सेकी में कौन कौन शामिल है? सेकी में गुजरात शामिल है, केरल शामिल है और पंजाब शामिल है। गुजरात शामिल है, गुजरात शामिल है, केरल शामिल है, पंजाब शामिल है। तो इसमें सेकी में कौन शामिल है? तो सेकी में गुजरात, केरल, पंजाब शामिल है। एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2021 के अनुसार निम्न देशों का सही क्रम क्या है? जो शीर्ष के देश है ये बताना है। स्वीडन, नॉर्वे, डेनमार्क, इनका ऑलरेडी क्रम लगा हुआ। तो एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2021 में जाओगे तो इन राज्यों का यही क्या है क्रम है, यानी स्वीडन, उसके बाद नॉर्वे, स्वीडन, नॉर्वे, स्वीडन का नाम उठा लीजिए तो नॉर्वे हो गया और फिर आपका डेनमार्क, स्वीडन, नॉर्वे, डेनमार्क के शुरू के हैं। तो ट्रांजिशन एनर्जी में पूछा जाए टॉप कौन वाले हैं तो स्वीडन हो गया, उसके बाद नॉर्वे, फिर डेनमार्क। सक्षम 2022 के संदर्भ में बताना क्या सही है। इसे पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान संघ, जिसे पीसीआरए के नाम से जाना जाता, उससे द्वारा लाया गया। इसका उद्देश्य ऊर्जा संरक्षण और धारणीय विकास को सुनिश्चित करना, ये आपको बताना है। तो उनतीस का आंसर क्या हो जाएगा? डी, दोनों सही है। सक्षम 2022 से बिल्कुल याद रखिएगा, पेट्रोल संरक्षण अनुसंधान संघ ने लाया है। भारत में मोटे अनाजों के पांच शीर्ष उत्पादक राज्यों में कौन शामिल नहीं है? तो जो मोटे अनाज हैं इनमें आपको बताना है कि शीर्ष के जो पांच राज्य हैं इनमें अपना उत्तर प्रदेश नहीं है, बाकी मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान ये शीर्ष पाँच में शामिल है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है ये बताना है। असनी चक्रवात नामकरण श्रीलंका ने दिया क्या? सितरंग म्यांमार ने दिया क्या? मैंडमस मैंडोस यूएई के द्वारा दिया गया क्या? तो असनी ये श्रीलंका के द्वारा, सितरंग म्यांमार के द्वारा और उसके बाद मैंडस यूएई के द्वारा दिया गया। अब इसमें बताना है क्या सही है। तो इसमें आपको क्या बताना है कि इसमें बताना क्या सही, तो इसमें सारे सही सुमेलित हैं, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। याद कर लीजिए जो सितरंग है तो ये किसके, म्यांमार के द्वारा, सितरंग म्यांमार के द्वारा दिया गया, असनी श्रीलंका ने और मैंडस यूएई के द्वारा नामकरण किया गया है। अगला, डेरेचो नामक तूफान किस देश को सबसे ज़्यादा प्रभावित किया? तो डेरेचो नामक तूफान किसको सबसे ज़्यादा प्रभावित किया? ये प्रभावित किया अमेरिका को। डेरेचो नामक तूफान अमेरिका को सबसे ज़्यादा प्रभावित किया है, तो डेरेचो तूफान पूछे अमेरिका में आया। आकाशीय बिजली की सभी घटनाओं की निगरानी के लिए दामिनी ऐप किसके द्वारा विकसित किया गया बताना। आई आई आईआईटीएम पुणे के द्वारा, पृथ्वी प्रणाली विज्ञान संगठन यानी इसे एसओ कहा जाता है इसके, तो ये दोनों ने मिलकर इसका विकास किया है किया है। अगला फिर है विश्व के प्रथम सौ आई यू जी एस भूवैज्ञानिक विरासत स्थलों में किस राज्य में स्थित मावुमलुह गुफा को शामिल किया गया? तो माऊ मा मावमलुह ये गुफा कहाँ है? ये मेघालय में है। ये कहाँ है? तो ये मेघालय में है जिसे इसमें शामिल किया गया है। चर्चा में रहा गुजरात का मोरम्बी पुल, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मोरम्बी पुल किस नदी पर स्थित है ये आपको बताना है। तो ये मोरम्बी जो पुल है ये मच्छू नदी पे स्थित है। किस मच्छू नदी पे मोरम्बी पुल है जो जिसको गिरने से हाँ क्या हुआ था, कई लोगों की आकस्मिक मृत्यु हो गई थी। भारत का पहला वर्टिकल लिफ्ट सी ब्रिज कौन सा है जिसका विकास रेलवे विकास निगम लिमिटेड के द्वारा किया जा रहा? तो इसका नाम है पंबन ब्रिज। कौन सा है? ये पंबन ब्रिज का निर्माण किया जा रहा है। Vertical vertical lift sea bridge है। अगला लेक गर्दा जो सूखने के कगार पर है किस देश में है? तो इस टाइप के क्वेश्चन आता है। लेक गर्दा ये चर्चा में काफ़ी रही है, सूखने की कगार पर है, ये किस देश में है ये आपको बताना है। तो ये लेक गर्दा किस देश में है? तो ये कहाँ है? इटली में है। कहाँ है? इटली में है। ध्यान रखिए जो सूखने की कगार पर है। अगला करी पक्षी अभ्यारण्य के संदर्भ में क्या सही? या पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु में है क्या, या एक प्राकृतिक रूप से आर्द्र भूमि है क्या, ये आपको बताना है। तो इसका आंसर एक प्राकृतिक नहीं मानव निर्मित है करी हाँ, करी किली पक्षी अभ्यारण्य, बल्कि तमिलनाडु में स्थित ये सही है, तो इसका हो जाएगा ओनली वन, ओनली वन। विश्व दुग्ध दिवस के संदर्भ में क्या सही ये बताना है। प्रत्येक वर्ष एक जून को भी हाँ दुग्ध विश्व दुग्ध दिवस मनाया जाता। 2022 की थीम क्या है? डेयरी नेट जीरो, ये 2022 की थीम है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक और दो दोनों सही हो जाएगा। अगला Q S world university ranking 2023 के संदर्भ में बताना है कि इसमें भारत का शीर्ष संस्थान आई I S C Bengaluru एक सौ पाँच एक सौ पचपनवें स्थान पर काबिज है। इसके पश्चात आई I T Bombay व आई I T Delhi का नंबर आता है और इसके बाद विश्व स्तर पर शीर्ष एक हज़ार विश्वविद्यालयों में भारत के सत्ताईस संस्थान शामिल हैं। तो यहाँ पर दोनों बात सही है, एक और दो, दोनों स्टेटमेंट क्या है? सही है। दोनों स्टेटमेंट क्या है? सही है। तो शीर्ष पाँच सौ एक हज़ार में से सत्ताईस संस्थान ही भारत के काबिज हुए और इसमें शीर्ष स्थान किसका है? तो आई I S C Bengaluru एक सौ पचपनवें स्थान पे, इसके बाद आई I T Bombay व दिल्ली का नंबर आता है। I am F के एशिया एवं प्रशांत विभाग के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया ये आपको बताना है। तो किसको नियुक्त किया गया है? कृष्णा श्रीनिवास। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई लोग गीता गोपीनाथ लगा देंगे, जी नहीं, कृष्णा श्रीनिवास ही इंपॉर्टेंट लगा लीजिए। I am F के एशिया और प्रशांत विभाग के निदेशक के रूप में किसे? कृष्णा श्रीनिवास को नियुक्त किया गया है। अगला श्रेष्ठ योजना के संदर्भ में क्या सही है ये बताना। इसे शिक्षा मंत्रालय के द्वारा जून 2020 में लॉन्च किया गया। इसका उद्देश्य देश के सर्वश्रेष्ठ निजी आवासीय विद्यालयों में बच्चों के उच्च गुणवत्ता की शिक्षा प्रदान करने के लिए एससी के लोगों को सामाजिक आर्थिक स्थिति का उत्थान करना। तो दो तो सही है, लेकिन पहला वाला गलत है, क्योंकि श्रेष्ठ योजना किसके द्वारा लॉन्च की गई है? तो इस सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा लॉन्च की गई। तो पहला वाला गलत हो जाएगा। और ये जून 2022 में लॉन्च की गई, ये बात सही है, श्रेष्ठ जून 2022 में लॉन्च की गई, इंपॉर्टेंट स्कीम है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, दूसरा वाला। अगला, यूनेस्को के द्वारा किसे किंग हमद बिन ईसा अल खलीफा पुरस्कार से सम्मानित किया गया, ये आपको बताना है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? पहला वाला, यानी सी आई ई टी, केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान को ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। 20 जून 2022 को पंचनद पर चंबल कटहल महोत्सव का आयोजन किया गया। पंचनद में कौन-कौन सी नदी शामिल है ये आपको बताना है। तो पंचनद में कौन-कौन है? क्वारी है, पाहुज है, सिंध है, चंबल है। अब आपको बताना है कि इसमें कौन-कौन पंचनद में शामिल हैं, ये आपको बताना। तो सभी की सभी शामिल है, यानी क्वारी भी शामिल है, पाहुज, सिंध, चंबल, क्वारी, पाहुज, सिंध, चंबल, ये सभी पंचनद में शामिल हैं। लखनऊ में यूपी के पहले ट्रांसजेंडर सेल का उद्घाटन कब किया गया? तो लखनऊ में पूछेगा पहला ट्रांसजेंडर सेल कहाँ बना है, तो ये लखनऊ में बना है, लेकिन इसका उद्घाटन कब किया गया ये आपसे पूछ रहा है। तो ये 23 जून 2022 कब किया गया? 23 जून 2022 का हम में इसका आयोजन किया गया, यानी कि जो योगा दिवस मनाया जाता है उसी के दो दिन बाद, तो 21 जून को मनाया जाता है, 21 में दो ऐड कर दो, 23 जून 2022 को इसका उद्घाटन किया गया है। आगे आइए, यूपी की घरौनी योजना के संदर्भ में क्या सही है, इसकी घोषणा 25 जून 2022 को सीएम योगी आदित्यनाथ के द्वारा की गई। इसके माध्यम से जो ग्रामीण हैं वो आसानी से लोन ले सकते हैं या पैतृक भूमि और संपत्तियों को उनके सही मालिकों तक हस्तांतरित करने की सुविधा प्रदान करती है। अब इसमें बताना है आपका क्या सही, तो सभी 25 जून बिल्कुल या, <coughs> याद रखिएगा। तो पहला ट्रांसजेंडर उसी के अगले दिन योगा दिवस ऐसे याद करिए, 21 जून योगा दिवस, दो ऐड करोगे 23 हुआ, 23 जून 2022 को कौन सा, तो पहला ट्रांसजेंडर सेल लखनऊ में स्थापित किया गया। फिर दो ऐड कर दीजिए 25 जून हो जाएगा। तो 25 जून को कौन, अब ये ट्रांसजेंडर सेल है तो उनको सुरक्षित उनके घर तक पहुंचाया जाए, यानी घर से घरौनी। तो यूपी घरौनी योजना, तो यूपी घरौनी योजना कब लॉन्च की गई, तो ये 25 जून 2022 को लॉन्च की गई। बिल्कुल याद रखिएगा डेट, आ, कुछ भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बात समझ में आई। अगला, यूपी सरकार द्वारा किन क्षेत्रों में इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग मैन्युफैक्चरिंग जोन घोषित किए जाने की यानी घोषणा की गई, ये आपका क्वेश्चन पूछ रहा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तीनों, Noida greater Noida Yamuna express, Noida greater Noida Yamuna express, तीनों जगह क्या बनेगा, इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग जोन बनेगा। तो इसका आंसर होगा डी।
अगला, विश्व के सबसे बड़े जीवाणु थियो मार्गरीटा मैग्निफिका की खोज ओलिवियर ग्रोस के द्वारा कब की गई? तो पहला तो यही बनेगा, ये विश्व का सबसे बड़ा कौन जीवा बैक्टीरिया कौन सा है? तो थियो मार्गरीटा मैग्निफिका है ये, और इसकी खोज ओलिवियर ग्रोस ने किया। और कब किया ये आपसे पूछ रहा है, तो ये 2009 कब किया गया, इसकी खोज 2009 में हुई। निम्न कथनों में विचार करना, यूएन ग्लोबल कम्पैक्ट के द्वारा जल प्रबंधन के लिए global sustainable development goal pioneer Ramakrishna Mukkavilli को चुना गया क्या, या पहले भारतीय जिन्हें इस पुरस्कार के लिए चुना गया? तो दोनों बात इसमें क्या है, सही है। अगला, बिम्स्टेक की बैठक 2022 में कहाँ हुई? तो ये 22 वाली कहाँ, कोलंबो में हुई। बिम्स्टेक की बैठक 2022 वाली कहाँ हुई है? तो ये कोलंबो में हुई है। अगला, नानमा डोल चक्रवात से सबसे ज़्यादा कौन से देश प्रभावित हुआ? तो नानमा डोल चक्रवात पूछे तो इससे ज़्यादा सबसे ज़्यादा कौन देश प्रभावित हुआ है ये आपको बताना है। तो ये कौन, जापान। नानमा डोल चक्रवात से सबसे ज़्यादा कौन प्रभावित हुआ? जापान। आईएमएफ के मुख्य अर्थशास्त्री पियरे ओलिवर गौरी गौरीचस किस देश से संबंधित हैं? माफ़ कीजिएगा प्रोनाउंसिएशन अगर नहीं हो पाया। आईएमएफ के मुख्य अर्थशास्त्री पियरे ओलिवियर गौरीचस किस देश से संबंधित हैं ये आपको बताना है। तो ये सही देश इसका क्या हो जाएगा, फ्रांस। किस देश के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी लगाओ इंपॉर्टेंट। आईएमएफ के मुख्य अर्थशास्त्री पियरे ओलिवर गौरीचस किस देश से संबंधित है? तो ये है फ्रांस से। अगला, 13 नवंबर 2022 को नताशा पिर्क मूसर किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति चुनी गई हैं? तो ये किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति चुनी गई? स्लोवेनिया। कहाँ की? स्लोवेनिया की चुनी गई। विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2022 के संदर्भ में बताना, इन राज्यों का क्या करना और वही क्रम क्या है ये आपको बताना है। तो सबसे ऊपर डेनमार्क, स्विट्जरलैंड, सिंगापुर। डेनमार्क प्रतिस्पर्धा 2022 में पूछा जाए तो नंबर एक पे डेनमार्क, नंबर दो पे स्विट्जरलैंड, नंबर तीन पे सिंगापुर। डेनमार्क दनादन, डेनमार्क समृद्धि में भी दनादन आपको बताए थे, डेनमार्क आगे है तो यहाँ समृद्धि के साथ प्रतिस्पर्धा कर रहा है, इसीलिए तो डेनमार्क आगे है। डेनमार्क, स्विट्जरलैंड, सिंगापुर। डेनमार्क, उसके बाद फिर डेनमार्क हो गया, स्विट्जरलैंड, सिंगापुर, ये शुरू के तीन देश हैं जो अवरोही क्रम में पहले से लगे हुए हैं। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट रिपोर्ट किसके द्वारा निकाली जाती? IMF. Global global economic prospect report किसके द्वारा, सॉरी, ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट से विश्व बैंक के द्वारा निकाली जाती, आईएमएफ के द्वारा नहीं बल्कि विश्व बैंक के द्वारा निकाली जाती, तो इसको सही कर लीजिएगा। वैश्विक खुशहाली सूचकांक 2022 के शीर्ष पाँच देशों में कौन सा शामिल नहीं, ये बताना है। तो फिनलैंड हमेशा ये लगातार छठे साल शीर्ष पे बना हुआ है, डेनमार्क भी है, आयरलैंड, आइसलैंड भी है, तो इसमें कौन नहीं शामिल है? तो इसमें याद रखिएगा आयरलैंड इसमें शामिल नहीं है। अगला, ease of doing business report 2022 में यूपी किसमें रखा गया, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगला फिर लगाइए मोस्ट इंपॉर्टेंट।
तो ease of doing business report में यूपी को किसमें किस कैटेगरी में रखा गया, ये आपको बताना है। यानी यूपी को किसमें रखा गया है, तो यूपी को किसमें रखा गया, तो यूपी अचीवर्स की कैटेगरी में है। किसमें? अचीवर्स, रट जाइए, अचीवर्स में है। लीड्स वाले में भी यूपी किसमें है? अचीवर्स में है, सब में अचीवर। पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2022 के शीर्ष पाँच राज्यों में कौन राज्य शामिल नहीं है? तो पब्लिक बताए थे लोग मामले, दंगा फसाद, मारपीट, इसमें कौन? हरियाणा वाले सबसे आगे रहते, तो नंबर एक पे हरियाणा हो गया। केवल याद करने के लिए बता रहे हैं, बाकी ये, आ, कोई इसमें आ, ऐसा कुछ नहीं है। तो आ, कौन? हरियाणा टॉप पे है, उसके बाद फिर कौन है? तमिलनाडु है, तमिलनाडु के बगल ही केरला है, और तीन हो गए, चार पे है छत्तीसगढ़ है, पाँच पे पंजाब है और छः पे कर्नाटक है। तो इन राज्यों का क्रम है, तो हरियाणा होगा, केरल भी है, तमिलनाडु भी, तो इसमें कौन? उत्तराखंड इसमें शामिल नहीं है। अगला निम्न कथनों पर विचार कीजिए। 2011 का बिहारी पुरस्कार मधु कांकरिया को दिया गया क्या? 2011 बोल रहे हैं, 2021 का बिहारी पुरस्कार मधु कांकरिया को दिया गया क्या? 2022 का बिहारी पुरस्कार डॉक्टर माधव हांडा को, हाडा को दिया, हांडा को, हाडा को दिया गया क्या? ये बताना है। तो 2021 मधु कांकरिया को मिला है, 2022 वाला माधव हाडा को मिला। तो ये दोनों स्टेटमेंट क्या है? सही है। दोनों स्टेटमेंट क्या है? सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी। पहले मधु फिर हाडा। उसके बाद फिर 2022 का स्टॉकहोम जल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया, ये आपको बताना है। तो ये किसको? विल्फ्रेड ब्रुटसर्ट को। किसको? ये इंपॉर्टेंट लगाइए, ये इंपॉर्टेंट लगाइए। तो ये किसको? विल्फ्रेड ब्रुटसर्ट को 2022 का स्टॉकहोम जल पुरस्कार प्रदान किया गया। रॉयल गोल्ड मेडल 2022 से किसे सम्मानित किया गया, ये आपको बताना है। तो रॉयल, रॉयल गोल्ड मेडल 2022 से बालकृष्ण दोषी, ये बालकृष्ण दोषी वही हैं जिनको 2018 का प्रिट्जर पुरस्कार वास्तुकला के क्षेत्र में दिया गया था। 2022 का मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया, ये आपको बताना। तो ये किसको? एक ही व्यक्ति है, शरद कमल अचंता। अगला, निम्न में से किसे ब्रिटेन के राजा चार्ल्स थर्ड द्वारा ऑर्डर ऑफ मेरिट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ये आपको बताना है। तो ये कौन है? प्रोफेसर वेंकी रामकृष्णन। ये भी इंपॉर्टेंट है, जिसमें बता रहे हैं इंपॉर्टेंट, उसको रट जाइए। राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार 2022 किसको दिया गया? तो जितेंद्र सिंह को दिया गया। किसको दिया गया? जितेंद्र सिंह को दिया गया राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार। अगला, स्वामी विवेकानंद युवा शक्ति योजना का संबंध किस राज्य से है? तो स्वामी विवेकानंद युवा शक्ति योजना का संबंध किस राज्य से है? तो ये कर्नाटक से है। और इसी प्रकार स्वामी विवेकानंद सशक्तिकरण योजना, ये तो युवा शक्ति हो गया। स्वामी विवेकानंद युवा सशक्तिकरण योजना पूछे तो उत्तर प्रदेश की है, टेबलेट जिसमें बांटा जाता है युवाओं को स्मार्टफोन। और लेकिन यहाँ पर स्वामी विवेकानंद युवा शक्ति पूछ रहा है तो ये कर्नाटक की है।
तो इसमें यूपी ही सब में मत लगा दीजिएगा। स्माइल, देखिए ये क्वेश्चन अभी पिछले वाले में आया भी था। स्माइल पचहत्तर ये किसका है? तो ये सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय की पहल है। मिशन भूमिपुत्र महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की है क्या? एजुकेशन टाउनशिप परियोजना ये उत्तर प्रदेश के द्वारा लाया गया। अलीवा पहल ये उड़ीसा की है क्या? अब इसमें बताना कौन एक गलत है। तो इसमें बी वाला गलत, क्योंकि मिशन भूमिपुत्र ये बताना है असम सरकार का है क्या? तो ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखना। इस्माइल पचहत्तर पहल पूछे, इस्माइल पूछे तो सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय और एजुकेशन टाउनशिप परियोजना पहली बार कौन उत्तर प्रदेश सरकार लेके आया, अलीवा पहल ये उड़ीसा सरकार की है। अगला निम्न कथनों में विचार करना। हरियाली महोत्सव 2022 का आयोजन कहाँ हुआ? नई दिल्ली में हुआ। इसका उद्देश्य वृक्षारोपण को बढ़ावा देना है क्या? तो यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट सही है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको भी लगा लीजिए, इसको भी लगा लीजिए, इंपॉर्टेंट है। अगला है 41 इंटरनेशनल पुस्तक मेले के संदर्भ में आपको बताना है कि क्या सही है। इकतालीस नंबर के जो इंटरनेशनल मेले हुए उसमें बताना। इसका आयोजन यूएई में हुआ क्या, ये आपको बताना है। 2022 की थीम स्प्रेड द वर्ल्ड थी, तो ये इन प्रगति मैदान नई दिल्ली में हुआ, तो ये पहला वाला गलत हो जाएगा, दो वाला ये सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा केवल दो। निम्न कथनों पर विचार करना। इकतालीस नंबर का इंटरनेशनल व्यापार मेला का आयोजन नई दिल्ली में हुआ क्या, और इसका 2022 की थीम क्या है? Vocal for local, local to global, तो दोनों स्टेटमेंट क्या है, सही है। तो इसमें दोनों स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। एक मिनट, पिछला वाला क्वेश्चन क्या था, ये पिछला वाला तनिक ये सही कर लीजिएगा। ये इंटरनेशनल पुस्तक मेला है, ध्यान दीजिएगा। तो ये दोनों स्टेटमेंट यहाँ यूएई में इसका आयोजन हुआ, स्प्रेड द वर्ल्ड, दोनों स्टेटमेंट सही है, इसको सही कर लीजिएगा। तो यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट सही है। अगला, निम्न कथनों पर विचार करना। आंध्र की, आंध्र प्रदेश की जाह्नवी डांगेती नासा का अंतर्राष्ट्रीय वायु और अंतरिक्ष कार्यक्रम को पूरा किया। दूसरा, यह लक्ष्य हासिल करने वाली पहली हम भारतीय महिला बनी क्या, तो इसका सत्तर का आंसर हो जाएगा सी, दोनों स्टेटमेंट सही है। अगला, निम्न में से कौन सा कथन सही है? माया एंजेलो अमेरिका की सिक्के पर दिखने वाली पहली अश्वेत महिला बनी, बिल्कुल बात सही। यूएनडीपी ने प्राजक्ता कोली को पहली युवा जलवायु चैंपियन सुना, ये भी सही। जारा रदरफोर्ड विश्व का चक्कर लगाने वाली सबसे कम उम्र की महिला बन गई, ये भी सही। देश की <coughs> पहली महिला राफेल लड़ाकू विमान शिवांगी सिंह ने उड़ाया है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, तो सभी के सभी स्टेटमेंट सही हैं, तो आंसर हो जाएगा डी। किस देश के द्वारा सुपर स्टार कमल हसन को गोल्डन वीजा प्रदान किया गया? तो सुपर जो ये आ, स्टार हैं, एक्टर हैं कमल हसन, इनको गोल्डन वीजा किस देश के द्वारा प्रदान किया गया? तो ये संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा, यूएई मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नदियों में night navigator mobile application launch करने वाला पहला राज्य कौन बन गया? तो ये बन गया है असम।
अगला है टेम्पलटन 360, ओ सॉरी टेम्पल टेम्पल 360 पोर्टल का संबंध किस मंत्रालय से है? तो ये किस मंत्रालय से है? तो ये संस्कृत मंत्रालय का है। टेम्पल 360 पोर्टल का संबंध संस्कृत मंत्रालय इंपॉर्टेंट है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही सुमेलित ये बताना। ये अमृत मोबाइल ऐप ये इलेक्ट्रॉनिक मोबिलिटी को बढ़ाने के लिए है क्या? अगला, निदान पोर्टल मादक पदार्थों से निजात पाने के लिए है क्या? भारत विद्या प्लेटफॉर्म ई लर्निंग के लिए है क्या? अब इसमें बताना है क्या इसमें सही, तो ये सभी के सभी स्टेटमेंट सही। ये अमृत मोबाइल ऐप पूछे तो ये इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल को बढ़ावा देने के लिए है। निदान पोर्टल मादक पदार्थ से नियंत्रण या इसके उन्मूलन के लिए है। भारत विद्या प्लेटफॉर्म पूछे तो नाम से ही पता है ई लर्निंग के लिए है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है ये बताना है। सौभाग्य योजना 2017 सात से सौभाग्य सात से सत्रह। पीएम संपदा योजना, संपदा योजना पीएम प्रधानमंत्री संपदा योजना 2018 की है क्या? राष्ट्रीय पोषण ये 8 अप्रैल 2018 का ऐसा ही है। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 2016 की है क्या? ये आपको अब बताना है। तो छिहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर बी वाला, संपदा भी सत्रह, सौभाग्य भी सत्रह, संपदा वाला भी 2017, लेकिन मत्स्य प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना पूछे तो 2020 की है, तीन साल का ये गैप है। राष्ट्रीय पोषण अभियान पूछे तो 8 अप्रैल 2018 का है। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना पूछे तो 2016 की है। इसी प्रकार जितनी सुरक्षा बीमा योजना है और सब क्या है 8 मई 2015 की है। चाहे जीवन ज्योति हो, अटल पेंशन योजना हो, बीमा सुरक्षा बीमा योजना हो, सभी दो हज़ार आठ मई 2015 की है। बात क्लियर हुई। स्मार्ट सिटी पूछे तो ये 25 जून 2015 की स्मार्ट सिटी है। और विश्व स्वास्थ्य वर्ल्ड हेल्थ कार्ड पूछा जाए तो ये भी 19 फरवरी 2015 की है सूरतगढ़। लेकिन प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना पूछी जाए तो वह 2016 की है। <coughs> इतना आपका क्लियर हो चुका होगा। आगे आइए, स्टैंड अप योजना पूछे तो ये आपका क्या है 2016 का है। स्टैंड अप योजना 2016 का है। One nation one ration card को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य पूछ रहा कौन था? तो one nation one ration card को भारत का पहला राज्य कौन? गुजरात। और अंतिम राज्य पूछे तो असम। पहला राज्य गुजरात और अंतिम राज्य असम तैंतीस नंबर का बना। चौंसठवें रैमन मैग्सेसे पुरस्कार दो तीस नवंबर 2022 के विजेता कौन कौन से हैं ये बत पूछ रहा। Sothi Arachim, Tadashi Hattori, Bernadette Madrid, Gary बेन बेनचेच घिब। अब इसमें बताना है तो आपको इसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, ऑलरेडी ये सब नाम दिए हैं, एक बार रीड कर लीजिए। Sothi Arachim, Tadashi Hattori, Bernadette Madrid, Gary Bencheghib घिब।
चौखंडी स्तूप ये कहाँ स्थित है? ये आपको बताना, तो सारनाथ में स्थित है। चौखंडी स्तूप कहाँ स्थित है? तो सारनाथ में स्थित है। ये इसका आंसर क्या हो जाएगा? चौखंडी स्तूप सारनाथ। मैथ के क्षेत्र में ब्रेक थ्रू अवार्ड 2020-23 का पुरस्कार किसे प्रदान किया गया, ये आपको बताना है। तो ये डेनियल ए स्पीलमैन को, पहला वाला इसका सही हो जाएगा। यूपी में शुरू किए गए मिशन निरामय का संबंध क्या? निरामया, यानी निरामया का मतलब हुआ कि किसका कायाकल्प किया जाए, तो ये जो नर्सिंग कॉलेज है इसके लिए मिशन निरामय को शुरू किया गया है ताकि अच्छी स्वास्थ्य सुविधाएं दी जा सके। अगला, भारत की स्वाति पिरामल को Chevalier de la Legion d'Honneur 2022 से सम्मानित किया गया। यह सम्मान किस देश से संबंधित है? तो यह सम्मान दिया जाता है फ्रांस सरकार के द्वारा। किसके द्वारा? फ्रांस सरकार के द्वारा। नॉर्थ चैनल को पार करने वाला सबसे उम्र दराज भारतीय कौन बन गए? तो ये पहला नाम बन गया कौन? एल्विस अली हजारिका। एल्विस अली हजारिका। अगला, निम्नलिखित में से कहाँ की भोक्ता समुदाय को एससी से हटा के एसटी में रखने का सुझाव दिया गया? ऐसे भोक्ता टाइप के ये क्वेश्चन जो एससी से एसटी में जाते हैं तो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये कहाँ? झारखंड। अगला, चर्चा में रहा हर्मिट क्या है? तो चर्चा में रहा ये हर्मिट क्या है? तो एक प्रकार का स्पाई वेयर है। अगला, 2021-22 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार देश कौन था, जहां से भारत सबसे ज़्यादा हाँ व्यापारिक भागीदारी की? तो ये चीन पीछे हो गया, अब कौन? अमेरिका बन गया, ये ध्यान रखिएगा। हाल ही में किस देश के द्वारा जलवायु आपातकाल की घोषणा की गई? तो जलवायु आपातकाल की घोषणा किसके द्वारा की गई? तो ये वनुआतु, वनुआतु देश के द्वारा जलवायु आपात की घोषणा की गई। जन जैव रजिस्टर को तैयार करने वाला देश का पहला महानगर कौन बना, ये आपको बताना है। तो ये बना है कोलकाता। जन जैव रजिस्टर को तैयार किया है। वैश्विक यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक में भारत की 2022 में रैंक कितनी है, ये आपको बताना है। तो कितनी रैंक है? चौवन, फिफ्टी फोर है यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक। आई ओ I L के द्वारा कहाँ भारत का पहला निन्यानवे दशमलव नाइन नाइन परसेंट शुद्ध हाइड्रोजन संयंत्र का शुभारंभ हुआ? तो ये हुआ है असम में। इसका कहाँ शुभारंभ हुआ? तो ये कहाँ हुआ है? इसकी शुरुआत असम में की गई। अगला है हाल ही में, अगला है हाल ही में कहाँ पर भारत का पहला सी वीड पार्क स्थापित करने का घोषणा की गई? तो सी वीड पार्क के कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये कहाँ होगा? तमिलनाडु में। सी वीड पार्क कहाँ? तमिलनाडु में। राष्ट्रीय एम एस एम ई पुरस्कार 2022 के अंतर्गत शीर्ष स्थान किस राज्य को दिया गया, ये आपको बताना है। तो ये उड़ीसा, किसको? उड़ीसा को शीर्ष स्थान प्रदान किया गया। हाल ही में भारत टैप पहल किसके द्वारा शुरू की गई?
जो भारत टैप पहल है ये आपको बताना है किसके द्वारा शुरू की गई है। तो ये भारत टैप जो पहल है ये किसके द्वारा शुरू की गई है? तो ये ग्रामीण विकास मंत्रालय। अब यहाँ आप जल शक्ति मंत्रालय से कंफ्यूज हो जाओगे। भारत टैप आपको लगेगा कि ये टैप का मतलब जो टेप होता है, पानी जल बूंदें गिरती हैं उसी पर आ, पानी जल संरक्षित करने के लिए, तो जल संरक्षित के लिए तो है, लेकिन ये ग्राम मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट का है, ना कि जल शक्ति का। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। ऐसे पीछे भी एक बताए थे। सिकॉन पाल्लू टेक सिस्टम प्राइवेट लिमिटेड द्वारा यूपी का पहला पशु शवदाह गृह का निर्माण कहाँ किया जाएगा, ये आपको बताना है। तो इसका काशी, बाबा विश्वनाथ की नगरी काशी में सबसे पहले बनेगा। अगला बताना है, जैसे कॉप होता कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज होता है, उसी की तर्ज पर उत्तर प्रदेश के द्वारा कॉन्फ्रेंस ऑफ पंचायत का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो सीधे कहाँ से होगा? लखनऊ से होगा। शुरुआत है तो लखनऊ से ही की जाएगी। यूपी में स्टार्टअप की संख्या के आधार पर निम्न राज्यों का अवरोही क्रम लगाइए। सबसे ज़्यादा स्टार्टअप कहाँ है, उसके बाद कहाँ है, इस क्रम में लगाना। तो जिला गाजियाबाद, फिर लखनऊ, फिर कानपुर, वाराणसी, एक दो तीन पहले से लगे। तो सबसे ज़्यादा स्टार्टअप की संख्या कहाँ है? जिला गाजियाबाद में है, फिर लखनऊ है, फिर कानपुर और लास्ट में वाराणसी है। निम्नलिखित में से किसके साथ खबर लहरिया का संबंध है? तो खबर लहरिया ये पत्रकार सिर्फ और सिर्फ महिलाओं के द्वारा संचालित है और ये कहाँ से आ, निकाला जाता? तो ये चित्रकूट से निकाला जाता। खबर लहरिया भी याद रखिएगा। तो इसके साथ कई बताए थे और तो इटावा से बताए थे कि इटावा आप प्रजाहित बताए थे, इटावा वाला कि प्रजाहित समाचार पत्र पूछिए तो इटावा। कल्याणी बताए थे गोरखपुर, क्रांतिकारी बताए थे झांसी, माधव बताए थे मिर्जापुर, और सुधाकर और सुधार होगा तभी लोगों का प्रजा का कल्याण होगा, तो सुधाकर और प्रजाहित दोनों समाचार पत्र इटावा से निकाले जाते हैं। तो ये भी ध्यान रखिए। और फिर खबर लहरिया चित्रकूट, कोई भी ये सुमेलित करवाया जा सकता। अंतर्राष्ट्रीय ध्रुपद मेला 2022 का आयोजन कहाँ किया गया, ये आपको बताना है। तो ये हुआ है बाबा विश्वनाथ की नगरी वाराणसी। अंतर्राष्ट्रीय ध्रुपद मेला 2022 का आयोजन बाबा विश्वनाथ की नगरी वाराणसी में हुआ। अगला, ये तो आ, आसान क्वेश्चन है, अब आप बिना देखे ही लगा दिए होंगे, पीछे की ट्रिक बताए थे। यूपी में जल जनित एवं वेक्टर जनित बीमारियों को रोकने के लिए दस्तक अभियान कब शुरू किया? याद करिए लुलु माल, पिछले वाले वीडियो में देखो कितना ओवरलैप, यही है कि बार बार करेंगे चीज़ें तो बिल्कुल दिमाग बैठ जाए। लुलु माल बताए थे <coughs> दस अप्रैल, गए लुलु माल देखने दस अप्रैल 2022 को, उसका उद्घाटन किया गया। जब लुलु माल देखने गए तो वहाँ खाए पिए कस के तो आपको दस लग गई। पाँच दिन बाद तो पंद्रह अप्रैल 2022 को दस्तक अभियान, और पाँच दिन के बाद छठे दिन आपको हॉस्पिटल में भर्ती करना पड़ा। तो कौन चिकित्सा हॉस्पिटलाइज होना पड़ा, तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय राज्य कर्मचारी चिकित्सा योजना ये कब है? 21 अप्रैल 2022 की है। और फिर हाँ ये सब हो ही रहा था तो 22 में आते आते सितंबर में वतन के लिए, मातृभूमि के लिए सीधे निपट गए। तो इसका 15 सितंबर 2022 में आपको बताए थे मातृभूमि योजना, चार योजना एक साथ को रिलेट करके बताए थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 15 अप्रैल 2022। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, ये आपको बताना है। दुर्गावती टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश में है क्या? बांदीपुर कर्नाटक में है क्या? पक्के टाइगर रिजर्व मिजोरम में है क्या? पेरियार केरल में? तो ये वाला गलत है, सी वाला, क्योंकि ये कहाँ है? पक्के टाइगर रिजर्व ये अरुणाचल प्रदेश में है। पक्के टाइगर रिजर्व कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में है। क्लियर? तो ये थे आपके क्वेश्चन। आपको वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा या बुरा लगा, ख़राब लगा, जो भी लगा, क्वेश्चन तो आएगा आएगा। हर तरीके से आपको तैयार करना है क्वेश्चन, एग्जाम में छपने वाले सारे सवाल हैं। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।